Once again welcome back to ssc preparation. आज के इस वीडियो में आप लोगों के लिए बहुत सारी जॉब्स के अपडेट रहेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। सबसे पहले आशा वर्कर पदों के लिए अपडेट। नगरोटा सूर्य में भरे जाएंगे आशा वर्कर के छह पद। नगरोटा सूर्य में ग्राम पंचायत चलवाड़ा दो में आशा वर्कर के दो पद, पंचायत वट में एक पद, पंचायत भलू में एक पद, पंचायत आम्बल में दो पद भरे जाने वाले हैं। तो आशा वर्कर के इन पदों के लिए आप लोग आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए लास्ट डेट 19 मई रहेगी। आप लोग अपना एप्लीकेशन फॉर्म और डॉक्यूमेंट स्वास्थ्य खंड नगरोटा सूर्य के ऑफिस में 19 मई तक जमा करवाएं। टीचिंग और नॉन टीचिंग स्टाफ के पदों के लिए आप लोग आवेदन कर सकते हैं। DDM group of institute Gondpur Banera district Una में ये वैकेंसीज भरी जा रही हैं। pgt केमिस्ट्री की वैकेंसी के लिए आप लोग आवेदन कर सकते हैं। असिस्टेंट प्रोफेसर और एसोसिएट प्रोफेसर फार्मास्यूटिकल, फार्माकोलॉजी और बी फार्माकोलॉजी, फार्मा केमिस्ट्री और फार्मा एनालिसिस में आप लोग आवेदन कर सकते हैं। नॉन टीचिंग स्टाफ में यहाँ पर receptionist, account officer, lab technician और लैब अटेंडेंट की वैकेंसीज भरी जा रही हैं। आप लोग अपना रिज्यूम ईमेल कर सकते हैं। हिमाचल प्रदेश में jbt प्रशिक्षुओं ने एक बार फिर से धरना प्रदर्शन शुरू किया है। jbt बैचवाइज भर्ती की काउंसलिंग में बीएड डिग्री धारकों को शामिल होने से jbt प्रशिक्षु खासा नाराज हैं। jbt प्रशिक्षुओं का कहना है कि हाल ही में हुई jbt काउंसलिंग प्रक्रिया में 300 से भी ज़्यादा बीएड डिग्री धारकों ने भाग लिया है। jbt प्रशिक्षुओं का कहना है कि बीएड वालों को jbt भर्ती प्रक्रिया में फिलहाल शामिल न किया जाए और सुप्रीम कोर्ट के फैसले का सरकार इंतजार करे। टैट परीक्षाओं के लिए आप लोग आवेदन कर सकते हैं। सात विभिन्न विषयों की टैट परीक्षाओं के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन शुरू हो चुके हैं। आप लोग 9 मई से लेकर 28 मई तक टैट परीक्षाओं के लिए आवेदन कर सकते हैं। रोजगार का सुनहरा अवसर आप लोगों के लिए वर्धमान टेक्सटाइल के द्वारा भी प्रोवाइड किया गया है। हिमाचल प्रदेश में इनकी 22 से भी ज़्यादा इकाइयां हैं और बद्दी शहर में आप लोगों के लिए नौकरी का यहाँ मौका रहेगा। अगर आप लोगों की क्वालिफिकेशन आठवीं से लेकर बारहवीं तक के बीच में है, आवेदन करने के लिए आयु अठारह से लेकर सत्ताईस वर्ष के बीच में रहेगी। पुरुष के लिए वजन फिफ्टी के जी रखा गया है और महिलाओं के लिए वजन फोर्टी फाइव के जी रखा गया है। तो आप वर्धमान टेक्सटाइल लिमिटेड बद्दी की इस भर्ती प्रक्रिया में भाग ले सकते हैं। यहाँ पर आप लोगों के लिए सैलरी बारह हज़ार दो सौ अड़तालीस रुपये तक दी जाएगी और अदर फैसिलिटीज़ भी वर्धमान टेक्सटाइल की ओर से आप लोगों को दी जाएगी। ज़्यादा जानकारी के लिए यहाँ पर ईमेल और फ़ोन नंबर भी दिया गया है। NTT भर्ती की अपडेट प्रोवाइड करें तो जो आप लोगों को news की कटिंग दिख रही है आज के पंजाब केसरी न्यूज़पेपर में ही आई है। तो यहाँ पर भी स्पष्ट किया गया है कि NTT भर्ती के मामले को सुलझाने के लिए केंद्र से हिमाचल प्रदेश सरकार ने आग्रह किया है। हिमाचल प्रदेश में नब्बे प्रतिशत से ज़्यादा उम्मीदवार ऐसे हैं जिनके पास एक साल का ही NTT का डिप्लोमा है। ऐसे में हिमाचल प्रदेश सरकार ने केंद्र सरकार से नियमों में छूट देने की मांग की है। एक साल के NTT के डिप्लोमा को वैलिड करने की मांग की है ताकि हिमाचल प्रदेश में जल्द से NTT की चार हज़ार से भी ज़्यादा भर्तियाँ शुरू हो सकें। पूर्व भाजपा सरकार के समय में आशा वर्कर की भर्तियां शुरू हुई थी, लेकिन बाद में ये भर्ती प्रक्रिया रुक गई थी। लेकिन कांग्रेस सरकार ने एक बार फिर से इस भर्ती प्रक्रिया को शुरू कर दिया है।
आप लोग काफ़ी कमेंट करके पूछते हैं कि मल्टी टास्क वर्कर भर्तियाँ या फिर cook helper या पैरा पंप ऑपरेटर, पैराफिटर की भर्तियाँ कब तक शुरू होंगी, तो ये तो सरकार के ऊपर ही निर्भर है, लेकिन फिर भी इन भर्तियों के लिए कोई अपडेट आएगा तो आप लोगों को नया वीडियो जरूर प्रोवाइड कर देंगे। हो सकता है सरकार जैसे आशा वर्कर की भर्तियाँ शुरू की हैं, ऐसे ही आप लोगों की भर्ती प्रक्रिया को भी आगे जल्द ही शुरू करे। हिमाचल प्रदेश से जुड़ी हर खबर, रोजगार समाचार पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।